Hello to all my dear students, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का Unacademy पर। मैं Parul Singh, आपकी Hindi Educator, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आज के सेशन में। सो गाइज, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आप लोगों के साथ में, तो कल रविवार को, यानी रविवार के दिन हम लोगों ने मैराथन सेशन किया था, जिसमें हमने हिंदी के आ, सभी नाटकों पर चर्चा जो है वो लगभग हम कर चुके हैं। लेकिन आगरा बाजार नाटक के पर जो चर्चा आज हम करेंगे, इस पर हम संक्षिप्त में डिटेल में जो है वो चर्चा करेंगे। साथ ही साथ बहुत सारी महत्वपूर्ण बातों को जानेंगे, क्योंकि यहाँ से आपके UGC NET exam में प्रश्न जो है वो बनते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करते हैं आगरा बाजार नाटक की। तो यहाँ पर आगरा बाजार नाटक के कथा वस्तु के नाम पर केवल तीन प्रसंग हैं। पहला यहाँ पर आर्थिक मंदी के यहाँ पर दर्शाया गया है। व्यवसायी जितने भी व्यापारी होते हैं उनका व्यवसाय जो है वो सही से चलता नहीं है। दूसरा यहाँ पर बेनजीर वैश्या की यहाँ पर बात की गई है और तीसरा पुस्तक विक्रेता से संबंधित यहाँ पर तथ्यों को दर्शाया गया है। नाटक के अंतर्गत अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कोई भी मुख्य पात्र क्या नाटक के अंतर्गत है, तो यहाँ पर मुख्य पात्र की बात करूँ तो नाटक के अंतर्गत कोई भी मुख्य पात्र जो है वो आप लोगों को नहीं मिलेगा। इसके साथ ही यहाँ पर अगर नाटक के संबंध में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, ये नाटक जो है इसका सबसे पहला मंचन यहाँ पर इसका जो सबसे पहला जो मंचन हुआ था, अगर इसके मंचन की मैं बात करूँ तो इसके मंचन पर कितने आदमी, चूँकि इसका मंचन हुआ था जामिया यूनिवर्सिटी में, जामिया मिलिया इस्लामिया में, जहाँ पर ओखला में, जहाँ पर मंच पर पिचहत्तर आदमी एक साथ एकत्रित हुए थे इस नाटक के संदर्भ में, ये बात यहाँ पर याद रखेंगे। यहाँ पर अगर इस नाटक के संदर्भ में एक और बात की जाए कि इस नाटक के अंतर्गत सबसे ज़्यादा नज़में जो हैं वो गाई गई हैं, और नज़मों में यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि नज़मों में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध यहाँ पर कौन है, तो नज़मों की बात यहाँ पर करें तो नज़ीर अकबराबादी, नज़ीर अकबराबादी, यहाँ पर नज़ीर अकबराबादी के जिक्र जो है वो यहाँ पर किया गया है, याद रखेंगे सभी लोग। मुख्य पात्र यहाँ पर नाटक के अंतर्गत कोई भी नहीं है। साथ ही साथ आगरा बाजार नाटक के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण बातों का जिक्र यहाँ पर कर लेते हैं, ठीक है। जिक्र यहाँ पर ये करेंगे, जैसे कि कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स मैं आप लोगों को यहाँ पर साझा कर देती हूँ, ताकि एग्जाम में अगर ये तथ्य जो है वो पूछ लिए जाए तो आप लोग उनका आंसर भली भांति जो है वो कर पाएंगे, ठीक है। आगरा बाजार नाटक का रचना वर्ष की अगर मैं बात करूं तो इस का जो नाटक की जो रचना हुई है वो कब हुई है, वो हुई है उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इस नाटक को जो है वो प्रकाशित किया गया है। ये पॉइंट यहाँ पर क्या रखना है, ये पॉइंट यहाँ पर आप सभी को याद रखना है। सेकंड पॉइंट यहाँ पर हम बात करते हैं नाटक में कितनी बार संशोधन किया गया है। सो यहाँ पर आप लोग कहेंगे कि लेखक ने नाटक में लेखक ने नाटक में कितनी बार संशोधन किया है, लेखक ने नाटक में दो बार संशोधन किया है। दो बार संशोधन यहाँ पर याद रखेंगे, एक तो उन्नीस सौ सत्तर में इसमें संशोधन किया गया है और एक उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में यहाँ पर संशोधन किया गया है। नाटक के संशोधन की बात यहाँ पर की जा रही है। ऑल राइट, यहाँ पर इसके साथ ही बात करते हैं, ये तो हो गया नाटक में संशोधन। अब इस नाटक के मंचन की बात करते हैं कि इस नाटक का सबसे पहले मंचन जो है वो कहाँ पर हुआ था। तो नाटक का मंचन सबसे पहले कब हुआ था? नाटक का मंचन सबसे पहले 14 मार्च को हुआ था। 14 मार्च को कितने सन में हुआ था? तो सन उन्नीस सौ चौवन में इसका मंचन हुआ था, याद रखेंगे। नाटक का मंचन अक्सर जो है वो आप लोगों से पूछ लेता है, इसलिए यहाँ पर मैं नाटक का मंचन और नाटक से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य यहाँ पर बता रही हूँ, ठीक है। सो दो बार संशोधन हुआ, मंचन उन्नीस सौ चौवन में हुआ। कहाँ पर हुआ? तो कला विभाग में हुआ था। कौन सी यूनिवर्सिटी के कला विभाग में हुआ था ये भी याद रखेंगे। तो आप लोग यहाँ पर बताएंगे कि जामिया मिलिया इस्लामिया, जामिया मिलिया इस्लामिया, ठीक है, इस यूनिवर्सिटी के कला विभाग में क्या हुआ था? इस यूनिवर्सिटी के कला विभाग में मंचन जो है हुआ था। याद रखेंगे यूनिवर्सिटी का नाम सभी लोग। आगे अगले पॉइंट पर यहाँ पर बात करते हैं। सो ये पॉइंट यहाँ पर महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर जो आ, अगर हम बात करें कि पुस्तक के रूप में जो इसका प्रकाशन हुआ था, स्वतंत्र पुस्तक के रूप में जब इसका प्रकाशन हुआ था, तो यहाँ पर एक पॉइंट ये भी याद रखेंगे कि स्वतंत्र यहाँ पर पुस्तक के रूप में जो इसका प्रकाशन हुआ था सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ था, ठीक है। कहाँ से हुआ था? आज़ाद किताब घर से, आज़ाद किताब घर से इसका प्रकाशन हुआ था, ठीक है। इसके दो संस्करण आए थे, ये भी याद रखेंगे। कितने संस्करण आए? संस्करणों की यहाँ पर हम बात करें तो दो संस्करण यहाँ पर आए, जिसमें से पहला संस्करण आप लोगों को 1970 में मिलेगा और दूसरा संस्करण 1989 में मिलेगा। इस नाटक की अगर हम बात करें तो पंद्रहवीं शताब्दी के यहाँ पर जिक्र इस नाटक के अंतर्गत किया गया है। सॉरी, अठारहवीं शताब्दी का जिक्र जो है वो यहाँ पर किया गया है। मैं पंद्रहवीं शताब्दी बोल रही थी, ठीक है। और किसका जिक्र किया गया है? काफी शायर थे जो नज्म कहने वाले थे, काफी प्रसिद्ध थे, जिनका नाम है यहाँ पर नजीर अकबरा अकबराबादी, अकबरा नज़ीर अकबराबादी इनका नाम था, जिनका जिक्र नाटक के अंतर्गत जो है वो किया गया है। भारतीय शायरों की साथ में यहाँ पर ये पितामह जो है वो कहे जाते हैं, अगर शेरो शायरी की बात अगर यहाँ पर की जाती है तो, ठीक है। साथ ही साथ नाटक के अंतर्गत क्या कोई मुख्य नायक है, आपसे अगर प्रश्न पूछा जाएगा आप कहेंगे नाटक के अंतर्गत कोई भी मुख्य नायक नायिका नहीं है। साथ ही साथ नाटक के बारे में नज़में काफ़ी सारी इसमें कही गई हैं। इसके अलावा यहाँ पर आगरा के कौन से बाजार का इसमें दृश्य दर्शाया गया है, तो आप बताएंगे आगरा के किनारी बाजार का दृश्य जो है, किनारी बाजार का दृश्य दर्शाया गया है नाटक के अंतर्गत। ये पॉइंट यहाँ पर क्या रखने हैं, ये पॉइंट यहाँ पर आप सभी को याद रखने हैं, जो कि नाटक के विषय में है, नाटक के संदर्भ में है। ऑल राइट, यहाँ पर क्लियर यहाँ पर सभी को। चलो इसके अलावा नाटक की यहाँ पर बात करें तो नाटक के अंतर्गत सामाजिक और सांस्कृतिक दृश्य दर्शाए गए हैं। सांस्कृतिक व सामाजिक, इन दृश्यों को नाटक के अंतर्गत दर्शाया गया है। इसके अलावा यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, ये हो गए और महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर मंचन पर खेला गया था, ये पॉइंट मैंने बता दिया कि पिचहत्तर आदमी थे जब इसको मंचन पर खेला गया था। साथ ही साथ नाटक के अंतर्गत जितनी आधुनिक समस्याएं हैं, आज़ादी के बाद की जो समस्याएं हैं, आधुनिक समस्याओं का जिक्र, समस्याओं का जिक्र यहाँ पर किया गया है। ये पॉइंट यहाँ पर क्या रखना है, ये पॉइंट यहाँ पर याद रखना है सभी को। ऑलराइट, सो ये सारे महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो आप लोगों को आगरा बाजार नाटक के संदर्भ में याद रखने हैं, जो कि बेहद ज़रूरी है। अब बात कर लेते हैं अगले पॉइंट पर और नाटक को यहाँ पर डिटेल में समझते हैं। चलिए, तो नाटक में यहाँ पर ये सारे तथ्य आप लोगों को यहाँ पर जो मैंने बताए हैं वो तो याद रखनी है। आगरा बाजार की रचना एक खास जरूरत के तहत की गई थी। नाटक को सन 1970 में, फिर 77 में और तीसरी बार उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में खेला गया था। आगरा बाजार नाटक पर माना जाता है कि ब्रेख्त का प्रभाव है, लेकिन लेखक ने यहाँ पर मना कर दिया था, बोले कि मेरी तो भेंट भी नहीं हुई है उनसे। लेकिन जब उन्होंने दूसरी बार इस नाटक को बनाया, यानी कि 1970 में जब लिखा, तो उन्होंने बोला कि तब मैंने ब्रेख्त को पढ़ा भी और व्यक्तिगत रूप से मैं ब्रेख्त से मिला भी था। इसके अलावा नाटक के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पर समसामयिक जीवन के यथार्थ को व्यक्त किया गया है। नाटक की भाषा की अगर हम बात करें तो उर्दू, फारसी, अरबी यहाँ से नाटक की भाषा है। लोक भाषा का भी क्या किया गया है, प्रयोग किया गया है। लोक भाषा में गाली गलोच, अपशब्द, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, इन सभी को प्रचुर मात्रा में नाटक के अंतर्गत जो है वो दर्शाया गया है। ये सारी चीजें जो है वो नाटक के अंदर हमें देखने को मिलती हैं। ऑल राइट, यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर चर्चा करते हैं। नाटक में हबीब जी ने मदारी और बंदर के द्वारा हिंदुस्तान की साझी संस्कृति को प्रस्तुत किया है और तरह तरह के पतंग भी यहाँ पर भारतीय संस्कृति के प्रतीक के रूप में दर्शाई गई हैं। यहाँ पर अगर बात करें तो अगला पॉइंट आता है, नाटक में आगरा बाजार वस्तुतः समूचे भारत का प्रतीक है और यहाँ पर बाजार में व्यवसायियों की उलझना और अपने ही देश के लोगों के आपस में लड़ने झगड़ने का प्रतीक, साथ में फायदा उठाने वाले बाजार में चोर उचक्के, ब्रिटिश शासन, इन सबको लेखक ने यहाँ पर दर्शाया है और किस तरीके से अंत में जो है वो दरोगा वसूली करता है, साथ ही साथ भ्रष्ट कानून व्यवस्था जो है वो नाटक के अंतर्गत दर्शाई गई है। नाटक के अंतर्गत अगर यहाँ पर कुछ संवादों की बात करें तो पहला संवाद यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि लोगों के पास खाने को पैसे हैं नहीं, इसका बंदर देखने के लिए पैसा देंगे क्या? इस कथन को कौन कहता है? इस कथन को नाटक के अंतर्गत ककड़ी वाला कहता है।
आगे बात करते हैं अगले कथन पर। बाबा खुदा तुझको खैर दे, हम तो ना चांद समझे ना सूरज जा, है जानते बाबा, हमें तो ये नजर आती है रोटियां। इस बात को कौन कहता है? इस बात को फकीर कहता है। अगले कथन पर आते हैं, गनीमत समझिए अभी दुनिया में किताबों की इतनी मांग नहीं है। इस बात को कौन कहता है? इस बात को किताब वाला कहता है। अगले पॉइंट पर आते हैं, जमाने को जरूरत दरअसल मुजाहिद की नहीं मौलाना बल्कि इंसान की है, इंसान कहीं नजर नहीं आता है। इस बात को कौन कहते हैं? हमजोली कहते हैं। बेदर्द तमगार बेपरवाह बेकल चंचल चटकीली से, दिल सख्त कयामत पत्थर सा और बातें नर्म रसीली सी, आनों की बान हटीली सी। इस बात को कौन कहती हैं? इस बात को बेनज़ीर कहती हैं। याद रखेंगे, जिनका जिक्र मैंने शुरुआत में किया है। इसके अलावा दर्द सर हो तो हम दवा दें, दर्द दिल हो तो उसका इलाज कर दें, दर्द कहीं हो तो वहां मरहम रख दें। इस बात को कौन कहता है? दरोगा जी कहते हैं। अजी यहाँ गर्दन को कौन गर्दाने हैं, इस कूचे में तो पर कैंच रखे जाते हैं। इस बात को कौन कहते हैं? इस बात को कहने वाले दरोगा जी हैं। अगला कथन आता है, सोने से पहले छदाम दो, छदाम की ककड़ी बिक गई तो रोजी नहीं तो रोजा, ककड़ी वाला कहता है। साथ ही साथ यहाँ पर क्या आपको मालूम नहीं है अब तो मुनस्सिफ यानी लेखक अपनी लागत की पर किताब छपवाता है। मैं खुद अपनी नई किताबें करीमा माँ मुकीमा यहाँ पर आदमनामा बगैर लिए बैठा हूँ, छापने की तौफीक नहीं करता। यह बात कौन कहता है? किताब वाला कहता है। किससे कहता है? शायर से कहता है। अगला कथन, दूसरा अंक शुरू होता है और अगला कथन आता है, अगर आदमी जिंदगी भर मश्क करता रहे तो एक आध शेर हर किसी के हाथ निकल जाएगा। कौन कहता है? किताब वाला इस कथन को कहता है। सहरा में तो मेरे हाल पे कोई भीन रोया, गर फूट के रोया तो मेरे पांव का छाला। हमजोली नजीर का शेर कहता है। अखबार अंग्रेजी में ही निकलेगा, उस जबान में जो कल सारा हिंदुस्तान बोलेगा। गंगा प्रसाद इस कथन को यहाँ पर कहते हैं। आगरा बाजार नाटक के संदर्भ में कुछ विद्वानों ने अपनी राय भी दी। यहाँ पर अगर हम बात करें तो विद्वान अपनी क्या राय आगरा बाजार नाटक के संदर्भ में देते हैं, इसको जानते हैं। चलिए एक बार फटाफट से सब लोग शेयर भी करेंगे, ठीक है। चलो ऑल राइट। तो नाटक के मंचन में यहाँ पर थिएटर आम जनता की चीज है, इसलिए नाटकों का चयन करते समय मैंने दिल से अधिक काम लिया, दिमाग से कम। नाटक को समझना ही नहीं, स्वयं भीतर का अनुभव जगाना जरूरी है। इस बात को हबीब तनवीर कहते हैं। अगला कथन यहाँ पर कहते हैं, मैं नाटक को एक भ्रूण के रूप में यानी कि एम्ब्रियो के रूप में पाता हूँ और मैं आपके सामने किसी अकादमिक ढंग से पेश नहीं कर रहा हूँ, बल्कि एक अच्छे थिएटर के रूप में जो आपको सम्मोहित करता है, इसका जादू महसूस किया जा सकता है। मैं नाटक की शुरुआत इसी तरह देखता हूँ। वैदिक काल में अग्नि के चारों ओर गाए हुए स्रोतों की ऐसी ही कुछ झलक के साथ, और यह नाटकीय है क्योंकि यहाँ पर धर्म भी कैसा है, नाटकीय है।
इसके अलावा हबीब तनवीर नज़ीर अकबराबादी के लिए भी कुछ तथ्यों को कहते हैं। क्या कहते हैं जानते हैं। ये हकीकत है कि उनका कलाम जिंदा जावेद है। ड्रामे के अंदर कलाम नज़ीर के उस पहलू को उजागर करना चाहता था और उसी को मैंने मौजू बनाया। नज़ीर उर्दू नज्म के बाबा आदम हैं, इस कथन को कहने वाले हबीब तनवीर हैं। अगला कथन यहाँ पर कहते हैं, नज़ीर राह चलते नज्में कहा करते थे और छोटे पेशे वाले लोग और भिखारी अक्सर उनसे नज्मों में फरमाइश करते और वे उनकी बात कभी नहीं टालते थे। ये नज़ीर अकबराबादी की एक बोलते हैं कि पहचान थी। हिंदुस्तानी लहजे में बात करने का सलीका आज भी नज़ीर अकबराबादी से सीखा जा सकता है। नज़ीर फ़कीर और दरवेशों में आज तक मकबूल हैं। अशोक बाजपेयी हबीब तनवीर के नाटक का उत्तर आधुनिक हैं कहते हैं, यानी उनका जो रूपकार है वह बहुत ही आदि, मध्य और अंत वाली जो मानसिकता थी उसके बारे में यहाँ पर कहते हैं। आधुनिकता की जिसमें हर चीज मुकम्मल होनी चाहिए, किसी चीज को आप ढीला नहीं छोड़ सकेंगे। नैमी चंद्र जैन यहाँ पर नाटक के संदर्भ में एक और कथन कहते हैं कि आगरा बाजार नाटक से अधिक संगीत प्रधान बहुरंगी प्रदर्शन का एक आलेख भर है, जिसके सहारे निर्देशक ने संगीत, संवाद, समूहन, गतिविधान, अभिनय, रंग सज्जा और कल्पनाशील संयोजन द्वारा एक चाक्षुष अनुभव को जीवंत बनाने वाली कोशिश की है। कौन कहते हैं? नैमी चंद्र जैन कहते हैं। भारत रत्न भार्गव यहाँ पर कहते हैं कि आगरा बाजार में प्रयुक्त संवादों में भाषा के कई स्तर हैं। बाजार के बीच में आम आदमियों के द्वारा बोले जाने वाली भाषा, ठेठ आंचलिक भाषा और साथ ही उनकी रवानगी और उसकी सबसे बड़ी खसूसियत यहाँ पर दर्शाई गई है। नाटक में इंसानियत, ऊंच नीच भेदभाव से हटकर आपसी बराबरी और भाई भाईचारे की भावना को उभारता है। कविता और कला की जिंदगी के साथ जुड़ने और प्रासंगिक होने पर जोर देता है। सर्जनात्मक अभिव्यक्ति की भाषा बोलचाल के पास लाने की जरूरत को भी दिखाता है। हबीब तनवीर के नाटकों में इस कथन को कौन कहता है? नैमी चंद्र जैन कहते हैं। कौन कहते हैं? नैमी चंद्र जैन इस बात को कहते हैं। अगला यहाँ पर कमला प्रसाद। हबीब तनवीर के नाटकों को देखते हुए यह एहसास होता है कि उनके थिएटर का मकसद हमेशा यह रहा होगा कि आवाम की तवज्जो उन समस्याओं की तरफ कराई जाए और उनमें समाजी समझ और जागरूकता लाई जाए जिसमें वो हल हो सके। आगे यहाँ पर कुंज बिहारी शर्मा। हबीब तनवीर द्वारा निर्देशित नाटकों में एक और आगरा बाजार और चरणदास चोर जैसे प्रयोगधर्मी नाटक हैं, तो दूसरी ओर बहादुर कलारिन और लोरिक चंदा सोन सागर जैसे लोक नाट्य भी दर्शाए गए हैं। कुंज बिहारी शर्मा यहाँ पर इस बात को कहते हैं।
तो बेसिकली यहाँ पर ये तथ्य काफी महत्वपूर्ण होते हैं किसी भी एग्जाम के लिए, जब वहां पर परीक्षा में क्वेश्चन पूछा जाता है कि राम या नेमीचंद्र जैन ने आगरा बाजार के लिए या फिर आगरा बाजार नाटक के लिए इस कथन को किस विद्वान या लेखक के द्वारा कहा गया है, तो ऐसे कथन, ऐसे वाक्य आप लोगों से आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। ऑल राइट गाइज, बाकी गाइज यहाँ पर आप लोग मेरी लाइव क्लास के साथ भी जुड़ सकते हैं। मेरी लाइव क्लास आप लोगों को मिलती है कितने बजे? शाम को सात बजे। कहाँ पर मिलती है? आप मेरी शाम को सात बजे लाइव क्लास में जुड़ सकते हैं। शाम को सात बजे मेरी लाइव क्लास आप लोगों को प्रोवाइड होगी, जो कि Unacademy live NTA UGC NET पर आप लोगों को प्रोवाइड होगी। ऑल राइट, डेली शाम को सात बजे मेरी लाइव क्लास होती है, आप इसमें जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, दिसंबर सेशन, जून सेशन के लिए कर रहे हैं, आप लोग मेरी फ्री और स्पेशल क्लासेस से भी जुड़ सकते हैं, जिसमें मैं आप लोगों को कथन और निष्कर्ष वाले क्वेश्चन, रचना और रचनाकार वाले क्वेश्चंस को चर्चा करवाने वाली हूँ। इसके लिए आप लोगों को करना क्या होगा, इसके लिए आप लोगों को मुझे फॉलो करना होगा। और मुझे फॉलो करने के लिए आप लोगों को क्या करना होगा, मुझे फॉलो करने के लिए आप लोगों को Unacademy app NTA UGC NET download करना होगा, NTA UGC NET category में जाना होगा और Parul Singh नाम से मुझे क्या करना होगा, सर्च करना होगा। जैसे ही आप Parul Singh के नाम से मुझे सर्च करेंगे, वैसे ही आप मुझे यहाँ पर फॉलो के ऑप्शन पर क्या करेंगे, टिक कर लेंगे और अपना नंबर एंटर करके मुझे फॉलो कर लेंगे और मेरी सभी फ्री और स्पेशल क्लासेस से आप लोग जुड़ जाएंगे। एक बार जुड़ के जरूर देखें। साथ ही साथ अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा मजबूती के साथ करते रहें, क्योंकि एग्जाम बहुत नज़दीक है। जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना, ताकि डेली सेशन के नोटिफिकेशन आप लोगों तक प्रोवाइड होते रहेंगे। ऑल राइट गाइस, बाकी आज के लिए इतना ही। Thank you so much guys, bye bye, take care.